Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम वीकली करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं। 19 जून है आज, संडे का दिन है और वीकली करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे। वीक के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं इस सेशन के अंदर हम उन्हें रिवाइज कर लेते हैं, तो आप इसे रिवीजन सेशन भी बोल सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, जानवरों के लिए एनकोवैक्स नामक भारत की जो पहली कोरोना वैक्सीन लॉन्च की गई है, इस वैक्सीन को किस इंस्टीट्यूट के द्वारा डेवलप किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये डेवलप की गई है national equine research centre Hisar के द्वारा। ये इसका करेक्ट आंसर होगा। इस वैक्सीन के अंदर क्या है इसके बारे में हम बात करें तो जो एनकोवैक्स है ये जानवरों के लिए एक इनएक्टिव जो सार्स कोव टू डेल्टा है इसका वैक्सीन है और एनकोवैक्स के द्वारा जो प्रेरित प्रतिरक्षा है सार्स कोव टू के डेल्टा और ये ओमिक्रॉन दोनों प्रकारों को ये बेअसर करती है। तो ये जो वैक्सीन है ये national equine research centre Hisar के द्वारा डेवलप की गई है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन के द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो इसके अंदर जो भारत है ये सातवीं पोजीशन पे है, 20 का करेक्ट आंसर है। टॉप थ्री कंट्रीज के बारे में हम बात करें इस लिस्ट के बारे में तो फर्स्ट पे कौन, कौन सा रहा है? यूएस रहा है, सेकंड पे रहा है चाइना और थर्ड पे रहा है हांगकांग, ठीक है। और जो भारत की पोजीशन है ये सातवें पोजीशन पे रहा है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बन गया है हिमाचल प्रदेश बन गया है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। और इस नीति का जो उद्देश्य है ये परिवहन, स्वास्थ्य, कृषि और अन्य क्षेत्रों में जो ड्रोन समक्ष प्रौद्योगिकी है इसके उपयोग का प्रचार करना है और महामारी प्रभावित और दूर जो दूर दराज के क्षेत्र होते हैं इनके अंदर ड्रोन की हेल्प से जो दवाएं हैं, चिकित्सा इंस्ट्रूमेंट है, उपकरण है और अन्य आवश्यक जो आपूर्ति है इसकी डिलीवरी भी शुरू हो जाएगी। तो ऐसा भारत का जो पहला स्टेट है ये बन गया है Himachal Pradesh. Four number question है, जो सूफी महोत्सव है, सूफी फेस्टिवल है, ये कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये हुआ था जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो सूफी महोत्सव होता है इसका जो आयोजन है ये श्रीनगर के अंदर किया गया है ताकि लोग पुरानी जो परंपराएं हैं और जो हमारी संस्कृति है और शिक्षा से रूबरू हो सके। तो इसका जो शुभारंभ है ये जम्मू एंड कश्मीर के अंदर किया गया है।
फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारत ब्रिटेन सांस्कृतिक platform India UK together culture season के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं ए आर रहमान बन गए हैं। ये संगीत उस्ताद है ए आर रहमान और इनको सीजन ऑफ कल्चर का जो ब्रांड एम्बेसडर है ये बनाया गया है। सीजन ऑफ कल्चर की हम बात करें तो इसका जो उद्देश्य ये है कि भारत में जो ब्रिटिश काउंसिल के काम को आगे बढ़ाना और कला, अंग्रेजी और शिक्षा में भारत और यूके के बीच में जो साझेदारी है इसको मजबूत करना इसका उद्देश्य है। और इसके जो नए ब्रांड एम्बेसडर है ये बन गए हैं A R Rahman. Six number question है, international institute of sports management ने business of sports the winning formula for success नामक स्पोर्ट्स मार्केटिंग पर भारत की जो पहली बुक लॉन्च की है, इस बुक को किसने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो बुक है ये लिखी गई है विनीत कर्णिक के द्वारा लिखी गई है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। और इस बुक के अंदर business of sports the winning formula for success जो टाइटल है, इससे स्पोर्ट्स मार्केटिंग पर भारत की ये पहली ऐसी बुक है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, प्रसार भारती के जो नए सीईओ है ये कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा नए सीईओ बने हैं मयंक कुमार अग्रवाल बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के लोगो और शुभंकर का जो है अनावरण किया है? तो ये किया गया है तमिलनाडु के द्वारा, तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर है। जो यहाँ के मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन, इन्होंने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के लिए लोगो और शुभारंभ का अनावरण किया है, जो अगले महीने मामल्लापुरम के अंदर होने वाला है। 8 जुलाई से 10 अगस्त के बीच में ये 180 से अधिक देशों के लगभग 2000 जो खिलाड़ी है, ये इंटरनेशनल ये जो कंपटीशन है इसके अंदर पार्टिसिपेट लेने वाले हैं। तो ये होने वाला है तमिलनाडु के अंदर। नाइन नंबर क्वेश्चन है, यूरोपीय संसद में कब तक नई पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए मतदान किया गया है? तो ये मतदान किया गया है 2035 तक जो प्रतिबंध है ये लगाए जाने का मतदान यहाँ पे किया गया है। और इस कदम का जो उद्देश्य है ये माना जा रहा है कि इलेक्ट्रिकल जो व्हीकल है इसके तेजी से विकास के माध्यम से जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई को तेज करना इससे है, क्योंकि जितने ज़्यादा जो व्हीकल होंगे उतनी ज़्यादा जो पॉल्यूशन है ये बढ़ेगा। तो जो पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री है इस पर प्रतिबंध लगाने का जो मतदान यहाँ पे किया गया है 2035 तक का किया गया है। टेन नंबर क्वेश्चन है, तंबाकू नियंत्रण के प्रयास के लिए किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है पीजीआई चंडीगढ़ को इससे सम्मानित किया गया है। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी योजना के नए लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए लोकपाल बने हैं एनजे ओझा बने हैं 20 का करेक्ट आंसर है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार गारंटी अधिनियम 2005 जिसका नाम नरेगा है, जिसे बाद में 2009 में महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोज़गार जो गारंटी अधिनियम या मनरेगा के रूप में बदल दिया गया है। एक भारतीय श्रम कानून और सामाजिक सुरक्षा उपाय ये है, जिसका उद्देश्य है काम के अधिकार की गारंटी देना और इसके जो नए लोकपाल है, ये बन गए हैं, एनजे ओझा बन गए हैं। लोकपाल क्या करते हैं कि वो जो श्रमिक होते हैं, उनकी शिकायतों का जो निवारण है, ये लोकपाल के द्वारा किया जाता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन एवं प्राधिकरण केंद्र के मुख्यालय का कहाँ पर उद्घाटन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया गया है अहमदाबाद, गुजरात के अंदर, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और इस मौके पर पीएम मोदी जी ने कहा है कि इन स्पेस भारत के युवाओं को, भारत के बेस्ट माइंड को अपना टैलेंट दिखाने का मौका ये देने वाला है। तो इसका उद्घाटन अहमदाबाद, गुजरात के अंदर किया गया है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, किसानों को सस्ती कीमतों पर कृषि मशीनरी उपलब्ध करवाने के लिए वाई एस आर यंत्र सेवा योजना को किसने शुरू किया है? तो ये जो योजना है, ये आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने जो योजना है वाई एस आर जो यंत्र सेवा योजना है, इसको स्टार्ट किया है। इसके अंदर क्या होगा? किसानों को जो कृषि मशीनरी है, इसकी कमी को दूर करने और उन्हें सस्ती कीमतों पर जो मशीनरी किराए पर लेने में बहुत आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए जो ये पहल है, ये शुरू की गई है, जिससे इनपुट लागत को कम करने के अंदर हेल्प मिलेगी और ये कृषि संबंधी मशीनरी संबंधित ग्राम आरबी के स्तर सीएससी पर ये उपलब्ध होने वाली है। तो वहाँ से ये जो किसान है, ये मशीनरी को रेंट पे भी ले सकते हैं या सस्ती कीमतों पर उसे खरीद भी सकते हैं। और इस पहल को शुरू किया है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी के द्वारा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, वर्ल्ड चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन जो डे है ये कब सेलिब्रेट किया गया है? तो ये 12 जून को ये सेलिब्रेट किया है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो है, ये जो बाल श्रम है, इसके खिलाफ विश्व दिवस को बाल श्रम को समाप्त करने के लिए सार्वभौमिक सामाजिक संरक्षण विषय के तहत इसे चिन्हित किया गया है। मतलब जो चाइल्ड लेबर है, इसको कम करने के लिए जो आईएलओ है, इसके द्वारा ये सेलिब्रेट किया जाता है। 12 जून को ये किया जाता है।
आईएलओ की हम बात करें तो इसका जो हेडक्वार्टर है ये जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। 15 नंबर क्वेश्चन है, किस देश के साइंटिस्ट ने चाँद का जो मोस्ट डिटेल्ड मैप है ये बनाया है? तो ये बनाया है चाइना के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चीन ने चंद्रमा का एक नया जियोलॉजिकल जो मैप है ये जारी किया है, जो कहता है कि अब तक ये सबसे डिटेल्ड इसकी डिटेल जो रिकॉर्ड है, जो 2020 में अमेरिका के द्वारा जो मैप की गई तुलना में जो चंद्र सतह है इसका भी बहुत ही फाइन इसके अंदर डिटेल बताई जा रही है। जो ये नया नक्शा है जिसके अंदर पहले से चार्ट नहीं किए गए नए क्रेटर और संरचनाओं का इसके अंदर विवरण है, जो चंद्रमा के आगे के शोध के अंदर ये हेल्प करने वाला है। तो ये चाइना के द्वारा जो है ये रिलीज किया गया है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, आरबीएल बैंक के जो नए एमडी और जो सीईओ है ये कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं आर सुब्रमण्य कुमार बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और इन्होंने किसकी जगह ली है? तो इन्होंने विश्ववीर आहूजा की जगह ली है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और किस देश को यूएनएससी के गैर स्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है स्विट्जरलैंड को चुना गया है। बीस का करेक्ट आंसर होगा इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के लिए 2023-24 के कार्यकाल के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। और ये देश 1 जनवरी 2023 से भारत, आयरलैंड, केन्या, मैक्सिको और नॉर्वे की जगह लेंगे। 80 नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने नॉर्वे शतरंज ग्रुप ए ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है आर प्रज्ञानंदा के द्वारा ये जीत लिया गया है। डी इसका करेक्ट आंसर है, ये युवा भारतीय ग्रैंड मास्टर है आर प्रज्ञानंद और इन्होंने नॉर्वे शतरंज ग्रुप ए ओपन शतरंज टूर्नामेंट में नौ राउंड से 7.5 पॉइंट्स के साथ में ये विनर रहे हैं। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 90 नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की महासचिव नियुक्त होने वाली बांग्लादेश की पहली महिला राजनयिक कौन सी बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है रबाब फातिमा बनी है। बीस का करेक्ट आंसर है। जो यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी है एंटोनियो गुटेरस, इन्होंने बांग्लादेश के रबाब फातिमा को कम से कम विकसित देशों और लैंडलॉक्ड विकासशील देशों, छोटे जो द्वीप है, विकासशील राज्य है, इनके लिए उच्च प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त करने की घोषणा इन्होंने की है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 के अंदर भारत किस स्थान पे रहा है? तो इस बार जो भारत है ये 121वीं पोजीशन पे रहा है। बीस का करेक्ट आंसर होगा।
2020 की अब हम बात करें तो 2020 के अंदर जो भारत है, इसकी पोजीशन थी ये 117वीं पोजीशन पे था। 2021 के अंदर ये 120वीं पोजीशन पे था और 2022 के अंदर ये 121वीं पोजीशन पे रहा है। 21 नंबर क्वेश्चन है, खेलो इंडिया युवा गेम्स 2021 की जो पदक तालिका है, इसके अंदर कौन सा जो राज्य है ये शीर्ष स्थान पे रहा है? तो ये रहा है हरियाणा, इसके अंदर टॉप पे रहा है। सी इसका करेक्ट आंसर है। ये जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है, इसकी शुरुआत हुई थी 4 जून को, कई स्थानों पे हुई है, जिसके अंदर जो हरियाणा का पंचकुला है, इसके अंदर बड़ी संख्या में जो आयोजन है ये हुए हैं। और इसके अंदर जो मेजबान हरियाणा है, इन्होंने जो ये टॉप पे रहा है और इन्होंने जो टोटल मेडल है ये 137 जीते हैं, जिसके अंदर 52 इन्होंने गोल्ड मेडल जीते हैं और 46 जो है ये ब्रॉन्ज मेडल है और 39 इन्होंने सिल्वर मेडल जीते हैं, मतलब टोटल 137 मेडल के साथ में ये टॉप पे रहा है। सेकंड पोजीशन की बात करें तो इसके अंदर सेकंड पे रहा है महाराष्ट्र और थर्ड पोजीशन पे रहा है कर्नाटका, तो ये याद रखना है आपको। 22 नंबर क्वेश्चन है, उत्तर कोरिया की पहली महिला विदेश मंत्री कौन बन गई है? तो जो फर्स्ट फीमेल फॉरेन मिनिस्टर है नॉर्थ कोरिया की, ये बनी है चोन सुन हुई बनी है। इसका करेक्ट आंसर होगा। 23 नंबर क्वेश्चन है, Formula One race Azerbaijan Grand Prix 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जीत लिया है रेड बुल के ड्राइवर और नीदरलैंड के रहने वाले मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा। बी इसका करेक्ट आंसर होगा। और मैक्स वर्स्टेपेन की बात करें तो इन्होंने मियामी जो ग्रैंड प्रिक्स है ये भी जीत लिया है। इसके बाद में जो स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स है ये भी इनके द्वारा जीता गया है। और अब इन्होंने जो फॉर्मूला वन रेस है अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स ये भी इन्होंने अपने नाम कर लिया है। 24 नंबर क्वेश्चन है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब सेलिब्रेट किया गया है? तो जो विश्व रक्तदाता दिवस है ये 14 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। और ये ग्लोबली सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि जो ब्लड है, ब्लड डोने, डोनेशन की जो आवश्यकता है इसके बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने और स्वेच्छक और अवैतनिक रक्तदाताओं को रक्त के जीवन रक्षक उपहार के लिए उन्हें धन्यवाद देने के लिए ये जो दिन है ये सेलिब्रेट किया जाता है। और इस दिन का जो उद्देश्य है ये नियमित रक्तदान को बढ़ावा देना, ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि इमरजेंसी जो कंडीशन है इसके अंदर जो इंसान है ये इसको सस्ती और समय पर जो ब्लड है इसकी आपूर्ति हो सके। तो ब्लड जो वर्ल्ड ब्लड डोनर जो है डे है ये 14 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। 25 नंबर क्वेश्चन है, भाँग की खेती को उगाने और बेचने की कानूनी मान्यता देने वाला एशिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है थाईलैंड बन गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
और देश में अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के मकसद से इस गवर्नमेंट ने भाँग की खेती को कानूनी मान्यता दी है। थाईलैंड की बात करें तो ये लोकेटेड है कॉन्टिनेंट ऑफ़ एशिया के अंदर और इसकी कैपिटल है बैंकॉक। और यहाँ पे जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है, ये कौन है? प्रायुत चान ओ चा यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है। 26 नंबर क्वेश्चन है, रक्षा क्षेत्र के सार्वजनिक उपक्रम Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के नए जो अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक है, ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पी आर हरि बने हैं, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 27 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने धरोहर नामक राष्ट्रीय सीमा सुरक्षा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का जो उद्घाटन है, ये कहाँ पर किया है? तो इसका जो उद्घाटन किया गया है, पणजी गोवा के अंदर किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। धरोहर देश में अपनी तरह का एक म्यूज़ियम है जो न केवल भारतीय सीमा शुल्क द्वारा जब्त की गई कलाकृतियों को प्रदर्शित करता है, बल्कि देश की जो आर्थिक सीमाओं और इसकी विरासत, वनस्पतियों और जीवों और समाज की रक्षा करते हुए सीमा शुल्क विभाग के द्वारा किए गए कार्यों के विभिन्न पहलुओं को भी ये दर्शाता है। तो इसका जो उद्घाटन किया गया है, ये पणजी गोवा के अंदर किया गया है। 28 नंबर क्वेश्चन है एच एस एन सी जो यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र ने समाज के लिए किए गए अद्वितीय योगदान के लिए किसी मानक डी लिट जो अवार्ड है, इससे सम्मानित किया गया है। तो ये दिया गया है उद्योगपति और जो परोपकारी है रतन टाटा, इनको राजभवन मुंबई के अंदर महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा साहित्य के मानक डॉक्टर से इन्हें सम्मानित किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है। 29 नंबर क्वेश्चन है, किस पेमेंट बैंक ने गो डिजिट के साथ में साझेदारी की है? तो गो डिजिट के साथ में साझेदारी की है फिनो जो पेमेंट बैंक है, इसके द्वारा ए इसका करेक्ट आंसर होगा। जो फिनो पेमेंट्स बैंक है, लिमिटेड जो बैंक है, इन्होंने छोटे और जो मध्यम व्यापार मालिकों को दुकान बीमा कवरेज प्रदान करने के लिए भारत के सबसे तेज़ी से बढ़ते सामान्य बीमाकर्ताओं में से एक Go Digit General Insurance Limited के साथ में भागीदारी इन्होंने की है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, कहाँ कैंसर अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है, इसका उद्घाटन किया गया है केरल के कोची के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। केरल के जो मुख्यमंत्री है पिनाराई विजयन, इन्होंने यहाँ पर एक कैंसर निदान और जो अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है, जो व्यापक कैंसर निदान सेवाओं के लिए देश की पहली ऑन्कोलॉजी लेबोरेटरी होने वाली है। सी इसका करेक्ट आंसर है। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच समन्वित गश्ती अभ्यास कॉर्पोरेट 2022 का अड़तीसवां संस्करण शुरू हुआ है? तो ये हुआ है इंडोनेशिया और भारत की नेवी के बीच में। ए इसका करेक्ट आंसर होगा।
कॉर्पोरेट की हम बात करें, कॉर्पोरेट की जो बात है, ये अड़तीसवां कॉर्पोरेट दोनों देशों के बीच पहला महामारी के बाद में है और इससे दोनों नौसेनाओं के बीच में समझ और जो अंतःक्रियाशीलता है, इसको बनाने के अंदर मदद मिली है और जो अवैध, गैर रिपोर्टेड, अनियमित और जो मछली पकड़ने, मादक पदार्थों की तस्करी, समुद्री आतंकवाद जैसी जो भी प्रॉब्लम है, इसको उपायों को इसके अंदर जो फैसिलिटी है ये प्रदान की गई है। तो ये इंडोनेशिया और भारत की जो नेवी है इसके बीच में स्टार्ट हुआ है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये बन गए हैं राहुल श्रीवास्तव। बीस का करेक्ट आंसर होगा। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, प्रत्येक सिगरेट पर लिखित चेतावनी पेश करने की जो योजना है ये शुरू करने वाला देश का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है कनाडा। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और द गार्डियन की रिपोर्ट के अनुसार माने तो कनाडा दुनिया का पहला ऐसा देश होगा जहां पर हर सिगरेट पर जो हेल्थ रिलेटेड वार्निंग्स है ये लिखना नेसेसरी होगा। मतलब हर पैकिंग पर जो चेतावनी है ये एक ग्राफिक फोटो लगाने की नीति इसके अंदर लागू की गई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, किसानों को विभिन्न सरकारी योजनाओं के तहत वितरित लाभों तक पहुंचाने के लिए फ्रूट्स नामक सॉफ्टवेयर को किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये लॉन्च किया गया है कर्नाटक जो गवर्नमेंट है इसके द्वारा। कर्नाटक सरकार ने योजनाओं के लिए आधार आधारित एकल खिड़की पंजीकरण के लिए किसान पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली या उसे बोल सकते हैं फ्रूट सॉफ्टवेयर को इन्होंने लॉन्च किया है। जो फ्रूट सॉफ्टवेयर है ये इसको प्रमाणित करने के लिए आधार कार्ड और कर्नाटक की जो भूमि डिजिटल भूमि रिकॉर्ड प्रणाली है इसका उपयोग करके एकल पंजीकरण की जो सुविधा है ये प्रदान करने वाला है। फ्रूट्स के माध्यम से एकल डिजिटल पहचान के निर्माण के माध्यम से किसान पीएम किसान के तहत प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण, फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए भुगतान, विशेष वित्तीय सहायता, जाति प्रमाण पत्र प्रमाणीकरण और राशन कार्ड जैसी कई योजनाओं का इसके अंदर जो है ये लाभ उठा सकते हैं। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये हुआ है जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हुआ है। डब्ल्यूटीओ की हम बात करें विश्व व्यापार संगठन की, तो ये इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस को। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा, स्विट्जरलैंड के अंदर। मेंबर कंट्रीज़ अभी है 164 और डायरेक्टर जनरल ये है डब्ल्यूटीओ के Ngozi Okonjo Iweala. 36 number question है, कौन मई के लिए ICC player of the month बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है तूबा हसन और एंजेलो मैथ्यूज बने हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है, इन्होंने अनाउंस किया है कि श्रीलंका के जो बल्लेबाज स्टार है एंजेलो मैथ्यूज और पाकिस्तान की जो तूबा हसन है, इनको मई 2022 के लिए ICC men's and women's player of the month चुना गया है। इन्हें तो आईसीसी मेंस का और इन्हें ICC women's of the month के रूप में चुना गया है। 37 नंबर क्वेश्चन है, भारत के मुख्य सचिवों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश के अंदर इसका जो आयोजन है ये किया जाएगा और तीन दिनों तक चलेगी ये जो बैठक है और हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला के अंदर ये शुरू होगी। 38 नंबर क्वेश्चन है, अग्निपथ भर्ती योजना के तहत युवाओं की सेना में कितने साल के लिए भर्ती की जाएगी? तो ये की जाएगी चार सालों के लिए। 20 का करेक्ट आंसर होगा। जो अग्निपथ योजना है ये सशस्त्र बलों के लिए एक अल्पकालिक सेवा युवा भर्ती योजना है जो पूरे भारत में संचालित होती है। योजना के लिए चुने गए लोगों को अग्निवीर नाम दिया गया है, जो रेगिस्तान, पहाड़, भूमि, समुद्र और हवा जैसे विभिन्न इलाकों को में ये काम करने वाले हैं। तो इनकी जो भर्ती है ये चार सालों के लिए की जाएगी। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, भारत का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल कहाँ पर स्टार्ट हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये स्टार्ट हुआ है बेंगलोर के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है कर्नाटक की जो राजधानी है बेंगलुरु, इसके अंदर जो ultra luxury sir M Visvesvaraya railway terminal है, यहाँ पर इसको चालू किया गया है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण द्वारा शुरू किए गए ईट राइट चैलेंज 2022 के पहले चरण में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पे रहा है? तो ये रहा है इंदौर, इसके अंदर टॉप पे रहा है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। और इसका जो उद्देश्य है ये लोगों के लिए सुरक्षित और स्वस्थ और टिकाऊ भोजन सुनिश्चित करना इसका जो उद्देश्य है। और इसके अंदर टॉप थ्री सिटीज की हम बात करें तो फर्स्ट पे क्या रही है, इंदौर रही है, सेकंड पे इसके अंदर है वाराणसी और थर्ड पे है इसके अंदर भोपाल। 41 नंबर क्वेश्चन है, भारत और यूरोपीय संघ के बीच पहला सुरक्षा परामर्श शिखर सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है ब्रुसेल्स बेल्जियम के अंदर। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 42 नंबर क्वेश्चन है, ग्लोबल विंड डे 2022 ये कब सेलिब्रेट किया गया है? मतलब वैश्विक जो पवन दिवस है, ये मनाया जाता है 15 जून को। ये ग्लोबली ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल और इसे पवन ऊर्जा की जो संभावनाएँ हैं, इसके खोज के दिन के रूप में इसे चिन्हित किया गया है तो ये 15 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। 43 नंबर क्वेश्चन है, कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के द्वारा जारी national e governance service delivery assessment report 2021 में किस राज्य ने सर्वाधिक स्कोर प्राप्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा केरला के अंदर इन्होंने केरला ने सबसे ज़्यादा जो स्कोर है ये इसके अंदर अचीव किया है। Top three state in the report की हम बात करें तो फ़र्स्ट पे क्या है? केरला है। सेकंड पे इसके अंदर तमिलनाडु है और थर्ड जो थर्ड पोजीशन है इसके अंदर है पंजाब, ये आपको याद रखना है। 44 नंबर क्वेश्चन है, भारत में किसी भी एटीएम से रुपए संचालित कार्ड का उपयोग करके नगद निकासी शुरू करने वाली भारत की पहली आरबीआई लाइसेंस प्राप्त प्रीपेड भुगतान साधन कंपनी कौन सी बनी है? तो ये बनी है ओमनी कार्ड। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो ओमनी कार्ड उपयोग करता है, ये कार्ड चोरी, कार्ड क्लोनिंग, पिन स्कीमिंग जैसी धोखाधड़ी से पूरी सुरक्षा के साथ अपनी सुविधा अनुसार किसी भी एटीएम से जो नगद पैसे है ये निकाल सकते हैं, क्योंकि निकासी सुविधा उच्च सुरक्षा और सुरक्षित सुविधाओं के साथ आती है और उपयोगकर्ता को अपने पैसे और बैंक खाते के विवरण को उजागर करने से ये बचाती है। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 45 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे में प्रौद्योगिकी के एकीकरण को मज़बूत करने के लिए स्टार्टअप नीति को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो केंद्रीय रेल मंत्री है अश्विनी वैष्णव, इनके द्वारा ये शुरू की गई है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। 46 नंबर क्वेश्चन है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है रशिया बन गया है। बी इसका करेक्ट आंसर है। रूस ने इराक के बाद में भारत का दूसरा सबसे बड़ा जो तेल आपूर्तिकर्ता बनने के लिए सऊदी अरब को इन्होंने पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि रिफाइनर यूक्रेन में युद्ध के बाद भारी छूट पर उपलब्ध रूसी कच्चे तेल को ये खरीद लेते हैं। 47 नंबर क्वेश्चन है, जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज शिला मंदिर का जो उद्घाटन है ये किसने किया है? तो ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पुणे के पास देहू गांव में जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज शिला मंदिर का उद्घाटन किया है, जो सत्रहवीं शताब्दी के संत को समर्पित ये जो मंदिर है।
48 नंबर क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट ने कितने सालों बाद अपने जो वेब ब्राउज़र इंटरनेट एक्सप्लोरर को बंद कर दिया है? तो इन्होंने 27 सालों की सेवा के बाद में इस ब्राउज़र को बंद कर दिया है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। 15 जून को इसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया है और उन्नीस के अंदर विंडोज़ 95 के लिए एड ऑन पैकेज के रूप में जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है, इसका जो फ़र्स्ट एडिशन है, ये जारी किया गया था। 49 नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने यूएनडीपी के सहयोग से ऑक्सीजन उत्पादन सुविधा का निर्माण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है न्यू दिल्ली के अंदर ये किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है, जो ऑक्सीजन आपूर्ति क्षमताओं के पूरक के लिए दिल्ली सरकार ने संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम मतलब यूएनडीपी भारत के सहयोग से नई दिल्ली के जो जीबी पंत हॉस्पिटल है, इसके अंदर ऑक्सीजन उत्पादन सुविधा का निर्माण इन्होंने किया है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर भाला फेंक कर नया राष्ट्रीय जो रिकॉर्ड है, ये इन्होंने बनाया है। तो इन्होंने फेंका है 89.30 मीटर जो भाला है, ये फेंक कर एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है, जो फिनलैंड में पाओ नूरमी खेलों में इन्होंने 89.30 मीटर की दूरी पर फेंक कर ये जो रिकॉर्ड है, ये अपने नाम इन्होंने किया है। और चोपड़ा का इससे पहले जो राष्ट्रीय रिकॉर्ड की हम बात करें तो 88.7 मीटर था, जो पिछले साल मार्च में पटियाला में इन्होंने बनाया था। तो ये था आज का हमारा सेशन। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ जाकर आप उनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope आपको सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में नए वीक में। Thank you.